वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Law Updates में। आज हम ये जानेंगे कि तलाक के बाद पैदा हुए बच्चे की कस्टडी किसे मिलेगी। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, आज हम ये जानेंगे कि तलाक के बाद पैदा हुए बच्चे की कस्टडी किसे मिलेगी। इसे हम हिंदू लॉ के अकॉर्डिंग बात करेंगे। हिंदू लॉ में पाँच साल तक के बच्चे की देखभाल माँ के द्वारा ही की जाती है, या फिर बच्चे को पूछकर भी बच्चे की कस्टडी दी जा सकती है। अब हम बात करेंगे according to Muslim law. Hanafi school, किसी भी माँ को बच्चे की कस्टडी तब तक दी जाती है जब तक वो युवा अवस्था में ना पहुंच पाए। बच्चे की कस्टडी तब तक दी जाती है जब तक वो सात साल का ना हो जाए। मलिकी स्कूल, इसमें कहा गया है कि किसी भी माँ को उस लड़की की कस्टडी तब तक दी जाती है जब तक लड़की की शादी ना हो जाए। इसमें कहा गया है कि तलाक लेने के बाद भी अपने बच्चे की कस्टडी ले सकती है। अगर माँ बच्चे की उचित देखभाल ना करे तो फिर माँ को बच्चे की कस्टडी नहीं दी जा सकती। अब हम बात करेंगे ईसाई और पारसी कानून की। भारतीय तलाक अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर में उन कानूनों को पेश किया जाता है जो सभी धर्मों को नियंत्रित करते हैं। तो आई होप दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। तो फिर हमारी वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें और साथ में ही हमारा यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।